नमस्कार दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के इस वीडियो के जरिए आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं कि samsung tv के अंदर सर्विस मेनू कैसे ओपन किया जाता है। उसके साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि टीवी के अंदर जब भी ऐसा प्रॉब्लम आ जाती है, आपके सामने देखिए कि ऊपर साइड नीचे आ रहा है, नीचे साइड ऊपर आ रहा है, यानी कि एक्चुअल इसके अंदर मिरर प्रॉब्लम है, यानी कि पिक्चर उल्टा हमारे डिस्प्ले पर आ रहा है। तो पहले जान लीजिए कि ये जो मिररिंग का प्रॉब्लम है ना, ये प्रॉब्लम किस वजह से आती है और क्यों आती है। देखिए, जब भी हमारे को टीवी को रिपेयर करना होता है तो कई बार टीवी का डिस्प्ले फूट जाती है, तो हमें टीवी के अंदर नया डिस्प्ले को लगाना होता है। तो उस समय जब नया डिस्प्ले का लगाता हूँ ना, तो डिस्प्ले के अंदर पिक्चर उल्टी आती है, यानी नीचे साइड ऊपर आ जाती है, ऊपर साइड नीचे आ जाती है, जैसे कि हमें इस टीवी के अंदर से देखने को मिल रहा है। और उसके बाद दूसरा जो कारण है इस प्रकार के प्रॉब्लम आने का कि कई बार samsung tv के अंदर मदरबोर्ड ख़राब हो जाती है और उस जगह पे हमें कोई दूसरा बोर्ड को लगाना पड़ता है, तो उस समय भी हमें इस टाइप का प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तीसरा पॉइंट है कि कोई बच्चे अगर रिमोट से कुछ दबाने के बाद भी ऐसा प्रॉब्लम आ जाती है, ऊपर साइड नीचे, नीचे साइड ऊपर, तो इस चीज़ को रिपेयर करने के लिए, इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए हमारे पास दो रास्ता होता है। पहला तो सर्विस मेनू, दूसरा होता है सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर सभी के लिए करना पॉसिबल नहीं होता है, तो इसीलिए आज के इस वीडियो के अंदर आपको आसान तरीका सर्विस मेनू में जाके आपको इस पिक्चर को सीधा करके दिखाऊंगा। और samsung tv का जो सर्विस मेनू खोलने का जो तरीका है ना, कुछ अलग किस्म का है, सभी को पता नहीं होता है। तो आज की इस वीडियो के जरिए आप ये भी सीख लीजिए कि Samsung LCD LED TV का सर्विस मेनू कैसे ओपन किया जाता है, चाहे वो स्मार्ट टीवी हो, चाहे वो नॉर्मल टीवी हो, चाहे वो LCD TV हो, LED TV हो। अगर सैमसंग का ओरिजिनल टीवी हुआ तो आपको सिर्फ एक रिमोट चाहिए होगा, चाहे वो ओरिजिनल रिमोट हो या डुप्लीकेट रिमोट है, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप कोई भी सैमसंग का टीवी का रिमोट ले सकते हो जो कि टीवी के साथ काम करे। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो अपने टीवी को स्टैंड बाय मोड पर लेके जाना पड़ेगा। उसके बाद आपको प्रेस करना पड़ेगा रिमोट पे इन्फो या तो डिस्प्ले। किसी किसी रिमोट के अंदर इन्फो लिखा हुआ रहता है और किसी किसी रिमोट के अंदर डिस्प्ले लिखा हुआ मिलता है। तो जो आपके रिमोट के ऊपर लिखा हुआ है उस बटन को प्रेस करोगे, इन्फो, मेनू, म्यूट, उसके बाद पावर बटन, ये चार बटन को प्रेस करने के बाद हमारे टीवी के अंदर सर्विस मेनू ओपन हो जाएगा। तो चलिए ये आपको लाइव करके दिखाता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो पहले तो हम टीवी को स्टैंड बाय मोड पर लेके चलता हूँ। देखिए अभी स्टैंड बाय मोड में चला गया है और यहाँ पे देखिए इंडिकेटर, रेड इंडिकेटर अभी जल रहा है। तो अब मैं क्या करूँगा कि ये जो रिमोट है ना, इस रिमोट के ऊपर चार बटन को प्रेस करूँगा, इन्फो, मेनू, म्यूट और पावर बटन। चलिए इसको एक एक करके प्रेस करता हूँ। देखिए इन्फो, सॉरी दोस्तों इस साइड हमारा सेंसर है तो इस साइड से हम प्रेस करेंगे।
इन्फो, मेनू, म्यूट और पावर। जैसे ही हमने ये चार बटन को प्रेस करा, हमारा टीवी अपने आप स्टैंड बाय से रिलीज हो जाएंगे और रिलीज होना के कुछ देर बाद हमारा सर्विस मेनू ओपन मिलेगा आपको। तो इसके लिए आपको घबराना नहीं है, आपको इसी तरीके से रखना है जब तक ये सर्विस मेनू आपके सामने ना खुल जाए। सर्विस मेनू अपने आप देखिए आ गया है। यहाँ पे जो ऑप्शन अभी आया है ना, ये हमारा सर्विस मेनू ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से samsung tv के अंदर सर्विस मेनू को ओपन किया जाता है। तो यहाँ पे आने के बाद है ना, आपको कुछ अलग ही किस्म का सर्विस मेनू के अंदर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए ऑप्शन लिखा हुआ है, कंट्रोल लिखा हुआ है, डिबग लिखा हुआ है, S B C, F M S, A D C, W B. ये जो सर्विस मेनू के अंदर ऑप्शन है ना, ये हमारे यूनिवर्सल टीवी मदरबोर्ड के अंदर इस तरीके से नहीं होता है। और हमारे यूनिवर्सल टीवी के अंदर ना मिरर ऑप्शन आपको डायरेक्टली देखने को मिलता है, लेकिन samsung tv के अंदर ऐसा नहीं होता है। आपको कुछ अलग किस्म का ही इसके अंदर फंडा रहता है। चलिए इस टीवी को सीधा करने के लिए, इसका जो पिक्चर है ना, इसको सीधा करने के लिए हमें जाना पड़ेगा ऑप्शन के अंदर। इसके लिए हम करेंगे एंटर। एंटर करने के बाद देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ चुका है। Factory reset, writing type, front colour, तो हमें उससे मतलब नहीं है, हमें पिक्चर को सीधा करना है। इसलिए हमें फैक्ट्री रीसेट के नीचे जो आपको दूसरा नंबर पे दिख रहा है ना, टाइप TYPE लिखा हुआ है, उसके बाद thirty two A six A F zero V J, ये पैनल का नंबर होता है, तो हमें इसको चेंज करना होगा, तभी हमारा पैनल का जो पिक्चर है ना ऊपर साइड नीचे, ये ठीक हो जाएगा। तो इसके लिए हमें नीचे जाना पड़ेगा, उसके बाद एंटर कर देना पड़ेगा। देखिए नीचे जाके जैसे ही हम लोग इसके अंदर एंटर करा हो ना, तो इसके अंदर आपको बहुत सारे पैनल का नंबर देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको डिस्प्ले पे या कैमरा पे नहीं देखने को मिल रहा है तो थोड़ा सा मैं ऐसा कर लेता हूँ। तो अब आपको देखने को मिल रहा होगा कि हमारे डिस्प्ले के ऊपर नंबर्स आपको दिख रहा होगा। देखिए हमने थोड़ा सा जूम कर लिया हूँ और, और भी अच्छे से आपको अभी देखने को मिल रहा है। तो अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे आने के बाद जो नंबर पैनल का नंबर दिया हुआ है ना, इसको हमें चेंज करना होता है, क्योंकि हमारे ये वाली इसके अंदर जो मदरबोर्ड डाला हुआ है ना, ये मदरबोर्ड बहुत सारे अलग-अलग samsung tv के अंदर इस्तेमाल की जाती है, यानी कि अलग-अलग मॉडल्स के अंदर इस्तेमाल की जाती है। तो इसके लिए आपको बहुत सारे हिसाब पैनल का नंबर देखते हुए मिल जाएंगे। तो हमें एक एक करके देखना पड़ेगा पैनल नंबर को चेंज करते हुए कि हमारा किस नंबर पे सेट करने के बाद हमारा पैनल सीधा हो रहा है। तो इसके लिए हम जाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि अगर इस नंबर का जो मॉडल का जो टीवी है ना, इसका मॉडल का मॉडल नंबर भी आपको बता देता हूँ। इसका मॉडल नंबर है, आपको यहाँ पे साफ-साफ दिखाई देगा। ये देखिए U A thirty two T four three one zero, इसका नंबर आपको साफ-साफ यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा। अगर इस सेम नंबर का मॉडल का आपके पास टीवी है और इसके अंदर अगर आपका पिक्चर उल्टा आ गया है तो इसको ठीक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे देखिए ये जो लाइन है ना, आपको लेफ्ट साइड से इस लाइन, इस लाइन के सबसे नीचे जो 32 इंच डिस्प्ले के लिए जो ऑप्शन दिया हुआ है वो आपको सेट करना पड़ेगा। तो चलिए इस साइड का, मैं इस साइड की बात कर रहा हूँ, तो चलते हैं। सबसे पहले तो इस साइड में जाता हूँ जहाँ पे एन ओ एन लिखा हुआ है, नन लिखा हुआ है, इसके सबसे नीचे आपको जाना पड़ेगा। ये देखिए, ये मदरबोर्ड 40 इंच टीवी के अंदर भी इस्तेमाल की जाती है, 48, 58, 49 सभी प्रकार के टीवी के अंदर मदरबोर्ड को इस्तेमाल की जाती है। तो चलिए हम चलते हैं सबसे नीचे। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा thirty two K six A H zero J N. इसको अगर हम सेट कर देंगे तो हमारा पिक्चर सीधी हो जाएंगे। तो इसके लिए आपको कोई सेव करने की जरूरत नहीं, यहाँ पे आना पड़ेगा, आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। जैसे ही एंटर करोगे तो आपका ये वाला सिलेक्ट हो चुका है। देखिए अब हमें क्या करना है कि इस टीवी को फिर से स्टैंड बाय मोड पर लेके चलना है। तो मैं थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ। देखिए अब मैं इसको स्टैंड बाय पे लेके चलता हूँ। ये बंद हो गया और बंद होने के बाद मैं फिर से इसको चालू करूंगा और जैसे ही चालू करूंगा आपको देखने को मिलेगा कि हमारा पिक्चर है सीधा हो चुका है। यहाँ पे देखिए आपको स्मार्ट टीवी दिखाई दिया। ये देखिए हमारा ये भी पहले तो इस कॉर्नर पे आ रहा था, अभी हमारा उस कॉर्नर पे आ गया और पिक्चर भी सीधा हो चुका है। और नाम भी देख सकते हो, यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, ये लिखा भी आप देख सकते हो कि हमारा जो पिक्चर था ये बिल्कुल फिक्स हो चुका है। तो इस प्रकार से आप अपने samsung tv के अंदर सर्विस मेनू के अंदर इनपुट एंटर कर सकते हो और इस प्रकार के प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको इस वीडियो के ज़रिए पता चल गया है कि samsung tv के अंदर अगर पिक्चर उल्टी आ जाए या मिरर प्रॉब्लम आ जाए तो उसको हमें कैसे सॉल्व करना है, चाहे वो छोटा टीवी क्यों ना हो, चाहे वो बड़ा टीवी क्यों ना हो, चाहे वो एलसीडी हो, एलईडी हो, स्मार्ट हो, एंड्रॉयड हो, इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसका प्रोसेस सेम टू सेम होगा। अगर आपको इस वीडियो के जरिए कुछ भी सीखने को मिला है नीचे कमेंट करके बताइएगा, और अगर आप हमारे से कुछ भी सीखना चाहते हो, कुछ भी जानना चाहते हो, वो भी आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। आपके कमेंट के ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो बनाया जाएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।